Hello everyone, welcome to the new video from Studybuzz और मैं हूं अनुभव गुप्ता। सर आज की वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं जैट के। कैट के बारे में तो बहुत सारे बच्चों को पता है कि कौन कौन से कॉलेजेस कैट को एक्सेप्ट करते हैं। आज की वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं जैट की और ये पार्ट वन की वीडियो है जिसके अंदर हम उन कॉलेजेस के बारे में बात करने वाले हैं जो 80 से 90 प्लस परसेंटाइल के बीच में जिनकी कट ऑफ वेरी करती है। पार्ट टू के अंदर हम 70 से 80 के बारे में डिस्कस करेंगे, पार्ट थ्री के अंदर 60 से 70 परसेंटाइल के बारे में बात करेंगे। लेकिन आज हम बात करने वाले हैं top premium colleges part one के अंदर जैट के जो कॉलेजेस हैं इनके बारे में हम बात करेंगे, इनकी कट ऑफ क्या है, Placements क्या है, Fees Structure क्या है, इन सारी चीजों के बारे में हम बात करेंगे। वीडियो को एंड तक जरूर देखना। चलिए शुरू करते हैं। इससे पहले फ्रेंड्स हम स्टार्ट करें, I would like to request you please channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना ताकि सारी इंपॉर्टेंट वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और आप हमारी इंस्टाग्राम पे भी हमारे साथ कनेक्ट हो सकते हो। हमारा इंस्टाग्राम हैंडल है Studybuzz अंडरस्कोर एजुकेशन और हमारे फेसबुक ग्रुप का नाम है स्टडी बज। एंड फ्रेंड्स अगर आप CAT crash course में एनरोल करना चाहते हो तो इसकी कंप्लीट डिटेल्स आपको हमारी वेबसाइट के ऊपर मिल जाएगी। इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर है। ये कोर्स लाइव है हमारे पोर्टल के ऊपर, बहुत जल्दी जैट का भी कोर्स लॉन्च होगा एंड एनमैट एंड स्नैप का भी crash course हमारी वेबसाइट के ऊपर अवेलेबल है। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर है, ऑनलाइन जाके आप एनरोलमेंट कर सकते हो। इसके अंदर आपको विंडोज एंड्रॉइड डिवाइस आप चूज कर सकते हो। इसके अलावा आप इंटरैक्टिव ई बुक्स मिलती हैं, टॉपिक वाइज टेस्ट मिलते हैं और फुल लेंथ मॉक्स भी विद डिटेल सॉल्यूशंस आपको प्रोवाइड करे जाते हैं। अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप हमारे इस हेल्पलाइन नंबर पे भी कॉन्टैक्ट कर सकते हो। फ्रेंड्स अगर हम बात करें जैट की तो कैट और जैट दो सबसे बड़े एग्जाम्स होते हैं MBA एंट्रेंसेस के लिए और जो मैक्सिमम कॉलेजेस एक्सेप्ट करते हैं। अगर हम जैट के बारे में बात करें तो जैट सिर्फ और सिर्फ एक्सएलआरआई के लिए नहीं है। जैट एक्सएलआरआई के अलावा और भी बहुत सारे कॉलेजेस एक्सेप्ट करते हैं। लेकिन इससे पहले हम इस वीडियो को स्टार्ट करें, मैं आपको कुछ दो तीन इंस्ट्रक्शंस इंपॉर्टेंट बताना चाहता हूं कि जो भी लिस्ट है मैं आपको सारी अभी दिखाऊंगा आगे, ये वो कॉलेजेस हैं जिनका आपको सेपरेट फॉर्म भरना पड़ेगा। जो जो कॉलेज आपको आगे अपनी स्क्रीन के ऊपर दिखेगा, हर कॉलेज का आपको सेपरेट फॉर्म भरना पड़ेगा जिस भी कॉलेज में आप अप्लाई करना चाहते हो। अगर आप किसी पर्टिकुलर कॉलेज का फॉर्म नहीं भरते या उसके अंदर अप्लाई नहीं करते तो आपको कंसिडर नहीं किया जाएगा, इररिस्पेक्टिव ऑफ the fact कि आपने जैट में कैसा परफॉर्म किया है। तो जस्ट लाइक कैट में कि कैट का फॉर्म भरते हैं, बाकी कॉलेजेस का फॉर्म भरना होता है, तो उसी तरह जस्ट लाइक जैट आपको बाकी कॉलेजेस का भी फॉर्म भरना होता है। बट अगर मान लीजिए कोई एक कॉलेज है जो कैट और जैट दोनों एक्सेप्ट करता है, ठीक है, तो आपको दो बार फॉर्म भरने की जरूरत नहीं है, एक ही बार फॉर्म भरना है। उसी में ही आप अपना कैट का स्कोर भी डाल सकते हो और उसी में ही आप अपना जैट का स्कोर भी डाल सकते हो। तो कॉलेज का फॉर्म दो बार भरने की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। तो फ्रेंड्स अगर हम जैट के कॉलेजेस को डिवाइड करें तो बेसिकली तीन कैटेगरीज के अंदर किसी भी एग्जाम को हम कर सकते हैं, चाहे कैट हो चाहे जैट हो, कि पहले वो कॉलेज जो 60 टू 70 परसेंटाइल में होते हैं, दूसरे वो जो 70 से 80 परसेंटाइल के बीच में होते हैं, और तीसरे वो जो 80 से 90 प्लस परसेंटाइल के बीच में होते हैं। पार्ट वन के अंदर आज हम इन कॉलेजेस के बारे में बात करने वाले हैं जो 80 से 90 प्लस परसेंटाइल के बीच में है।
जब पार्ट टू और पार्ट थ्री बनाएंगे तो हम 60 टू 70 एंड 70 टू 80 के बारे में भी बात करेंगे। अगर आप लिस्ट देखो कि कौन-कौन से कॉलेजेस हैं जो जैट का स्कोर एक्सेप्ट करते हैं, तो इसकी कंप्लीट लिस्ट आपको जैट की वेबसाइट के ऊपर भी मिल जाएगी, जो कि है जैट ऑनलाइन के नाम से। आप जाकर देख सकते हो ये सारे के सारे कॉलेजेस हैं और ये अल्फाबेटिकल ऑर्डर के अंदर आपकी स्क्रीन के ऊपर लगे हुए हैं। फॉर एग्जाम्पल 35 कॉलेजेस ये हैं, उसके बाद चाहे ग्रेट लेक्स हो गया, आई एच एम आर हो गया, Indian Institute of Forest Management हो गया, या कोई भी आपकी स्क्रीन के ऊपर ये कॉलेजेस हैं। और फाइनली ये कॉलेजेस हैं जो जैट की वेबसाइट के ऊपर मेंशन्ड है, जो जैट का स्कोर एक्सेप्ट करते हैं। तो आज हम शुरू करते हैं एक एक करके कॉलेजेस के जो 80 टू 95 परसेंटाइल के बीच में रहते हैं। तो आज की वीडियो के अंदर हम इन सारे कॉलेजेस के बारे में बात करने वाले हैं। We'll start with XLRI Jamshedpur. हम बात करेंगे XIMB Bhubaneswar की, IMT Ghaziabad की। IMT Ghaziabad के अलावा बाकी के IMT भी इसको एक्सेप्ट करते हैं जैट के स्कोर को, इनको हम पार्ट टू में कवर करेंगे। IMI Delhi की, माइका की, ग्रेट लेक्स की, इरमा की, LBSIM की, वेलिंगकर की, तापनी, Goa Institute of Management, KJ Somaiya four, इन सारे कॉलेजेस के बारे में हम बात करने वाले हैं। कोई कॉलेज अगर इनमें छूट गया तो उसको भी हम पार्ट टू में कवर कर लेंगे। तो फ्रेंड्स अगर हम शुरू करें तो सबसे पहले मैं आपको एक चीज बता दूं कि जब भी हम ये डेटा निकालते हैं तो data year on year change होता रहता है। For example fees structure last year अगर 26 लैक्स थी तो इस साल हो सकता है वो बढ़ भी जाए, क्योंकि year on year fees revise होती है। जो प्लेसमेंट रिपोर्ट्स है वो भी हर साल रिवाइज होती है और मैक्सिमम बढ़ती जाती है। फॉर एग्जाम्पल जब तक का हमारे पास डेटा था तब तक का 30 था, हो सकता है जब तक आप फ्यूचर में ये और बढ़ जाए। तो इसके लिए आपको कॉलेज वेबसाइट को रेफर करना है, चाहे एग्जैक्ट फीस हो, चाहे एग्जैक्ट सीटीसी हो या कट ऑफ हो। जो हम सारी कट ऑफ बताते हैं ये सारी टेंटेटिव कट ऑफ है, ये थोड़ी बहुत ऊपर नीचे वेरी कर सकती है। तो एग्जैक्ट कट ऑफ के लिए आपको कॉलेज को ही कॉन्टैक्ट करना है। तो फ्रेंड्स अगर सबसे पहले बात करें इंडिया का ओल्डेस्ट मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट, बहुत बड़ा ब्रांड नेम XLRI Jamshedpur. XLRI Jamshedpur जो कि जैट एक तरीके से करवाता ही है, जैट की पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी इन सब की ही है, ये पूरे ग्रुप की। तो फीस जो है वो 26 लाख रुपीस प्लस है सारे एक्सपेंसेस मिला के। एवरेज सीटीसी जो ये प्रोवाइड करता है वो 30 लाख रुपीस तक का प्रोवाइड करता है। एग्जाम सिंस जैट ही यहाँ पे होता है, इनकी जो सीट्स है वो अप्रोक्सीमेटली 180 सीट्स है इनके पास बीएम और एचआरएम के अंदर दोनों में। और जो इसकी कट ऑफ है, कट ऑफ के बारे में हम बात कर लेते हैं। यहाँ पे कट ऑफ अलग-अलग तरीके से आती है, जेंडर बेस्ड भी होती है, मेल्स की थोड़ी सी ज्यादा होती है, फीमेल्स की थोड़ी सी कम होती है, एंड डाइवर्सिटी वाइज भी होती है। फॉर एग्जांपल इंजीनियर्स की ज्यादा होती है और नॉन इंजीनियर्स की कम होती है। तो इसकी कट ऑफ वेरी करती है 90 टू 95 के बीच में, इनफैक्ट थोड़ी सी ऊपर भी जा सकती है depending on your gender and diversity, उस कैटेगरी में ये कट ऑफ डिसाइड होती है। नेक्स्ट रेफरेंस हमारे पास XIMB Bhubaneswar. XIMB Bhubaneswar का जो Fees Structure है वो 20 लाख रुपीस प्लस हो गया है इसका 2 इयर्स का। एवरेज सीटीसी अराउंड 17.5 प्रोवाइड कर रहा है। कैट और जैट दोनों को ही ये एक्सेप्ट करता है, तो आपको कोई दो बार फॉर्म भरने की जरूरत नहीं है, आपको एक ही बार फॉर्म भरना है, उसी में ही आप कैट और जैट के स्कोर को डाल सकते हो। कट ऑफ जो है वो वैसे अराउंड 90 ये कहते हैं, बट प्रोफाइल बेस्ड भी होता है, और अगर आपकी प्रोफाइल अच्छी है तो आपको कम पे भी, इसकी थोड़ी सी कम पे भी आपको इसकी कॉल आ सकती है।
नेक्स्ट है फ्रेंड्स हमारे पास आईएमटी गाजियाबाद। सिर्फ और सिर्फ आईएमटी गाजियाबाद नहीं, बाकी सारे आईएमटी के कैंपस भी इसके स्कोर को एक्सेप्ट करते हैं, तो उनको भी इंक्लूड करेंगे हम पार्ट टू की वीडियो के अंदर। फॉर एग्जांपल अगर आज की वीडियो के अंदर मैं आईएमटी गाजियाबाद के बारे में बात करूं तो उसकी जो Fees Structure है वो 20 लाख रुपीस अप्रॉक्स है। जो एवरेज सीटीसी प्रोवाइड करता है वो 15 है। कैट और जैट दोनों स्कोर को ही एक्सेप्ट करता है, तो आपको एक ही बार फॉर्म भरना है। और जो कट ऑफ है वो 90 से 92 के बीच में इसकी वेरी करती है। तो अगर आप इतना ले आते हो जैट के अंदर तो आपको आईएमटी गाजियाबाद की कॉल आ सकती है। नेक्स्ट रेफरेंस हमारे पास आईएमआई, और स्पेसिफिकली आज मैं आईएमआई दिल्ली के बारे में बात करने वाला हूं। तो आईएमआई के अंदर ये जो प्रोग्राम्स है PGDM, PGDM HRM and PGDM BNFS, ये तीन प्रोग्राम्स है। जो इसका Fees Structure है वो है 20 लाख रुपीस प्लस ही है। जो कैट और जैट परसेंटाइल ये डिमांड करता है वो 85 टू 90 के बीच में डिमांड करता है, 85 टू 88 के बीच में। तो अगर आप इतना चाहे कैट में ले आओ चाहे जैट में ले आओ तो आपको आईएमआई से कॉल आ जाएगी। एवरेज सीटीसी 15.48 तक का ये प्रोवाइड करते हैं। हाईएस्ट सीटीसी 32 का था एंड जो नंबर ऑफ सीट्स है वो अप्रोक्सीमेटली 250 सीट्स है। नेक्स्ट रेफरेंस हमारे पास माइका अहमदाबाद। माइका अहमदाबाद जैसे कि आपको पता है सिर्फ और सिर्फ जनरल पीजीडीएम के लिए फेमस नहीं है, इनका एक और प्रोग्राम बहुत फेमस है पीजीडीएम कम्युनिकेशन। तो पीजीडीएम ये कम्युनिकेशन के अंदर करवाते हैं, एडवर्टाइजिंग और इन सारी चीजों के अंदर अगर आपको इंटरेस्ट है तो आप माइका अहमदाबाद में अप्लाई कर सकते हो। माइका अहमदाबाद की जो Fees Structure है टू इयर्स की वो 21 लाख रुपीज है, एडिशनल एक्सपेंसेस भी और होते हैं। जो सीट्स हैं वो अराउंड 200 है। जो एवरेज सीटीसी प्रोवाइड कर रहा है उतना ही जितना फीस है around 19 to 20 lakh rupees. And exam आप चाहे कैट से अप्लाई कर दो चाहे जैट से अप्लाई कर दो, लेकिन आपको माई कैट के लिए भी अपीयर करना पड़ता है। इनका खुद का एग्जाम है, उसमें ये बहुत सारे बच्चों का एप्टीट्यूड अलग अलग तरीकों से चेक करते हैं और इसकी कोई पर्टिकुलर कट ऑफ वैसे नहीं है कि स्पेसिफिकली आपके पास इतना होना चाहिए, because ये आपका ओवरऑल प्रोफाइल एंड सीवी भी देखते हैं। बट अगर आपका 80 टू 85 के बीच में रहता है तो आपके लिए एक थोड़ी सी एडेड एडवांटेज हो जाती है। 85 या उससे भी प्लस रहे तो और अच्छी बात, लेकिन 80 टू 85 तो बेयर मिनिमम है, इतना आपका होना चाहिए। नेक्स्ट रेफरेंस हमारे पास Great Lakes Chennai. Great Lakes Chennai के अंदर दो प्रोग्राम्स होते हैं। एक है इनका पीजीडीएम का प्रोग्राम। पीजीडीएम का प्रोग्राम है उनके लिए जिनका जीरो टू टू इयर्स का वर्क एक्स है, और दूसरा इनका पीजीपीएम का प्रोग्राम उनके लिए है जिनका टू प्लस ईयर्स का वर्क एक्स है। अगर हम आज बात करें इनके पीजीडीएम प्रोग्राम के बारे में तो पीजीडीएम प्रोग्राम की जो फीस है टू इयर्स की वो 19 लाख रुपीस है। जो एवरेज सीटीसी है वो 12.5 तक ये प्रोवाइड करता है, और जो एग्जाम एक्सेप्ट करता है वो कैट जैट सीमैट तीनों ये एक्सेप्ट करता है। तो चाहे आप कैट के थ्रू कर दो, जैट के थ्रू कर दो, चाहे सीमैट के थ्रू कर दो, फॉर्म आपको एक ही भरना है, उसी के अंदर आप डिटेल्स डाल सकते हो अपने बाकी के एग्जाम्स की भी। और जो उसकी कट ऑफ है पीजीडीएम की वो 80 टू 85 के बीच में वेरी करती है। तो अगर आप इतना ले आते हो तो आपको पीजीडीएम ग्रेट लेक्स चेन्नई की कॉल आ सकती है।
नेक्स्ट है फ्रेंड्स हमारे पास Goa institute of management Goa के अंदर ये लोकेटेड है। जो इसकी फीस है टू इयर्स की वो 18 लाख रुपीस है। Average CTC around 12 lakh rupees तक का प्रोवाइड करता है। कैट और जैट दोनों एग्जाम को ये एक्सेप्ट करता है और जो इसकी कट ऑफ है अराउंड 85 है और नंबर ऑफ सीट्स 250 है। तो अगर आपको अपनी सीट यहाँ पे कन्वर्ट करनी है तो आपको अप्रोक्सीमेटली 85 परसेंटाइल से ऊपर लेके आनी है तो आपको गोवा इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट की कॉल आ जाएगी, चाहे आप गैट के थ्रू करो चाहे जैट के थ्रू करो। नेक्स्ट रेफरेंस तापमी। तापमी के बारे में अगर हम बात करें, T A Pai institute of management Manipal के अंदर ये लोकेटेड है। जो फीस है वो इसकी टू इयर्स की ट्वेंटी लाख रुपीस है। यहाँ भी मल्टीपल प्रोग्राम्स है, पीजीडीएम है और बैंकिंग है और कई सारे प्रोग्राम्स हैं इनके पास। तो एवरेज सीटीसी जो है वो 12.5 है। एग्जाम कैट, जैट और इसके साथ साथ अब एनमैट भी है। एनमैट के थ्रू भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हो, चाहे आप कैट से कर लो, जैट से कर लो, चाहे एनमैट से कर लो। और जो इसकी परसेंटाइल कट ऑफ है वो अप्रोक्सीमेटली 85 परसेंटाइल है फॉर कैट एंड जैट। अगर इतना आप ले आते हो तो आपको तापमी मणिपाल की कॉल आ सकती है। नेक्स्ट रेफरेंस हमारे पास fourth school of management Delhi के अंदर लोकेटेड है। जो इसकी फीस है वैसे तो 17 लाख रुपीस है, लेकिन अगर हम एडिशनल एक्सपेंसेस जोड़ लें तो 20 प्लस ही हो जाएगी। जो एवरेज सीटीसी है वो 14 लाख रुपीस पर एनम तक की ये एवरेज सीटीसी प्रोवाइड करता है। कैट और जैट दोनों ये एग्जाम्स को एक्सेप्ट करता है। परसेंटाइल इसकी अप्रोक्सीमेटली 85 है और जो सीट्स है वो 400 है। तो अगर आपको यहाँ पे अपनी सीट कन्वर्ट करनी है तो आपको अप्रोक्सीमेटली 85 परसेंटाइल लाना होगा, तो आप 4 के अंदर भी अप्लाई कर सकते हो। नेक्स्ट रेफरेंस केजे सोमाया मुंबई के अंदर सिचुएटेड है, महाराष्ट्र के। सो कोर्स के बारे में अगर हम बात करें तो इनके MBA प्रोग्राम के अंदर जो Fees Structure है वो अराउंड 20 लाख रुपीज है। तो अगर आप कैट या जैट के थ्रू अप्लाई करना चाहते हो तो 85 परसेंटाइल के अराउंड चाहिए, 90 टू 95 चाहिए सी मैट में एंड 225 से 230 का स्कोर चाहिए फॉर एनमैट। एवरेज सीटीसी इनका अराउंड 11 लाख रुपीज है, हाईएस्ट 26.5 था और सीट्स बहुत अच्छी हैं, 600 प्लस सीट्स हैं केजे सोमाया में। नेक्स्ट रेफरेंस हमारे पास इरमा आनंद। इरमा आनंद अपने जनरल पीजीडीएम नहीं करवाता, ये पीजीडीएम करवाता है इन रूरल मैनेजमेंट। तो अगर आपको रूरल मैनेजमेंट में इंटरेस्ट है तो ये आनंद का कॉलेज, आनंद वही है जहां पे अमूल सेटअप हुआ था, ठीक है, तो वहां पे ये सिचुएटेड है। तो इसका जो Fees Structure है वो 16 लाख रुपीस प्लस है। जो इसकी कट ऑफ है वो अराउंड प्रोफाइल बेस्ड अगर आपकी है तो अप्रोक्सीमेटली 80, और अगर आपकी नॉन प्रोफाइल है यानी कि अगर आपकी प्रोफाइल इतनी स्ट्रांग नहीं है तो आपकी जो कट ऑफ रहेगी वो अराउंड 85 रह सकती है। एवरेज सीटीसी इनका 14.33 है, जो हाईएस्ट सीटीसी है वो 26.5 था और जो नंबर ऑफ सीट्स है वो अराउंड 250 है। नेक्स्ट फ्रेंड्स LBSIM के बारे में बात करें तो कुछ बच्चों को लगता था कि सर ये तो सिर्फ कैट लेता है, नहीं, अब ये जैट भी लेता है। तो फीस के बारे में बात करें तो 13 लाख रुपीस इनकी ट्यूशन फी है, 4-5 लाख रुपए हॉस्टल और बाकी के एडिशनल एक्सपेंसेस लग जाएंगे, यानी कि तकरीबन कुछ 18-19 लाख रुपए की हमारा खर्चा आएगा दो साल का सब चीजें मिला के। एवरेज सीटीसी इसका 11.30 है। एग्जाम एक्सेप्टेड जो है वो कैट और जैट दोनों करता है और इसकी जो कट ऑफ है वो 80 टू 85 के अंदर वेरी करती है। दिल्ली के द्वारका के अंदर सिचुएटेड है, जिसके अंदर आप अप्लाई कर सकते हो।
नेक्स्ट रेफरेंस हमारे पास वेलिंगकर वेलिंगकर वी स्कूल के नाम से भी जाना जाता है। इसके अंदर PGDM and MMS masters in management studies दोनों प्रोग्राम्स हैं। लेकिन आज हम इनके पीजीडीएम प्रोग्राम के बारे में बात कर रहे हैं तो उसके लिए कैट जैट सी मैट ये सारे एग्जाम्स एक्सेप्ट करता है। Fees Structure जो है उसका अराउंड 17 टू 18 लाख रुपीज है। कट ऑफ इसके अगेन 80 टू 85 के बीच में है। जो एवरेज सीटीसी है वो 9 है और जो हाईएस्ट था वो 19.73 था, 19.73, और जो नंबर ऑफ सीट्स है वो अराउंड 200 है। तो फ्रेंड्स ये थे कुछ कॉलेजेस जैट के जो 80 टू 95 परसेंटाइल के बीच में वेरी करते हैं। कुछ कॉलेजेस और भी हैं, उनको हम पार्ट टू के अंदर कवर करेंगे, फिर उनकी भी हम आपको बताएंगे जो 70 से 80 और 60 से 70 के बीच में वेरी करते हैं। तो वीडियो पसंद आया तो यार लाइक जरूर करना, अपने सजेशंस आप नीचे कमेंट बॉक्स के अंदर भी दे सकते हो। बहुत जल्दी हम बाकी के पार्ट ऑफ वीडियोस भी बनाएंगे और प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, because इन कॉलेजेस के जब जब फॉर्म आएंगे हम आप सबको इन्फॉर्म करते रहेंगे ताकि आप इन कॉलेजेस की फॉर्म फिलिंग टाइम से कर सको। तो thanks a lot friends, please हमारे साथ इंस्टाग्राम पर जरूर कनेक्ट हो जाना। और अगर आपको crash course में एनरोल करना है तो हमारी वेबसाइट है, यहाँ पे आपको कंप्लीट डिटेल्स मिल जाएंगी। और अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप हमें whatsapp या ईमेल भी कर सकते हो। तो thanks a lot friends, all the best, God bless you.